कुलकता केस में आरजीकर अस्पताल के तदकालीन प्रिंसपल संदीप घोष पर सीबियाई ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है सीबियाई चौथे दिन संदीप घोष से पूछताच कर रही है क्योंकि प्रिंसपल भी शक के दाइरे में हैं सीबियाई की टीम सच पता लगाने के लिए हर पहलो की जांच परताल कर रही है अब सीबियाई की एक टीम दरिंदगी की शिकार ट्रेनी डॉक्टर के घर भी पहुंची है सीबियाई की टीम परिवार के लोगों से बात करने में जुटी है इस टीम में दो महला अधिकारी भी हैं CBI की टीम परिवार के लोगों से ट्रेनी डॉक्टर की डायरी को लेकर भी सवाल करेगी ट्रेनी डॉक्टर एक डायरी मेंटिन करती थी और उसकी फटी हुई डायरी पुलिस को मिली थी कोलकाता की ट्रेनी डॉक्टर के साथ हैवानियत को लेकर कई सारी थियोरी इस वक्त चल रही है कई तो बे सिर्थ पैर के दिख रहे हैं लेकिन कई के सवाल ऐसे हैं जिनका जवाब गहन जाच के बाद ही मिल सकता है जिसमें पहली थियोरी है क्या ट्रेनी डॉक्टर के साथ रेप हुआ या फिर ये गैंग रेप था अगर गैंग रेप था तो इसमें कितने लोग शामिल थे इस थियोरी के पीछे की वज़े है 1500 मिली ग्राम सीमन का मिलना हलाकि इससे लेकर भी कई तरह की शंका जताई जा रही है कि ये सीमन है भी या नहीं दूसरी थियोरी क्या ट्रेनी डॉक्टर के साथ दरिंदगी कुछ लोगों की साज़िस थी इसे लेकर कहा जा रहा है कि हो सकता है कि कुछ लोगों ने बदला लेने के लिए इस तरह की घिनावनी वारदात को अंजाम दिया हो तीसरी थियोरी बड़ी दिल्चस्प है जिसे लेकर कहा जा रहा है कि हो सकता है कि ट्रेनी डॉक्टर के साथ हवानियत में अस्पताल का कोई स्टाफ भी इन्वाल्व हो चौथी थियोरी जिसके आधार पर पोलिस ने संजय रॉय को गिरफतार किया और मामले को रफ़ा दफ़ा करने की कोशिश की लेकिन कुछ भी अभी तक साफ नहीं सवाल वही है आठ और नौ अगस्त की दर्मियानी रात को कोलकाता के आर जी का रस्पताल के सेमिनार हॉल में क्या हुआ था इस संबेतंसील मामले में सबसे महत्पूर्ण सबूत मिलना अभी बाकी है और वह सबूत है डी एने जांच रिपोर्ट जी हाँ डीने जांच रिपोर्ट आने के बाद ये साफ हो पाएगा कि जवारदात में संजे रॉय अकेला शामिल है या फिर कुछ और लोग भी जवा तारीख पर तारीख गुजरती जा रही है और लोगों की बेचैनी बढ़ती जा रही है कि डॉक्टर बिटिया को इंसाफ आखिर कब मिलेगा इस बीच केस में अब तक CBI के हाँथ क्या कुछ लगा है आपको वो भी जानना चाहिए CBI सूत्रों के मताबिद अब तक टीम को अस्पताल का CCTV फुटेज, पीडिता की घटना वाली रात की कॉल डिटेल, आरोपी संजय की कॉल डिटेल, अस्पताल का ड्यूटी रोस्टर और सूत्रों के हवाले से खबर है कि CBI के हाँथ डॉक्टर की डारी लगी है जो महिला डॉक्टर के शब के पास मिली है ये डारी CBI को कोलकाता पोलिस ने सौपी है, जिसके कई पन्ने फटे होएं, पोलिस ने डारी के फटे पन्ने भी CBI को सौप दिये हैं CBI के सामने चोनोती बड़ी है क्योंकि केस की शुरुवात से ये भी कहा जा रहा है कि सबूतों के साथ छेड़ चाड़ करने की कोशिश होई है CBI को जो सबूत हाथ लगे हैं उसके आधार पर पूश्टाच की जा रही है केस में CBI की रेडार पर अब कौन-कौन है वो भी देख लीजी CBI जिन लोगों से पूश्टाच करने वाली है उसके लिए 30 से 35 लोगों के लिस्ट तग्यार की गई है इस लिस्ट में पीडिता के दोस्तों के नाम है साथ काम करने वाले इंटर्ण डॉक्टर के नाम है अस्पताल के गार्ड और सुरक्षा कर्मियों के नाम भी शामिल है पूलकाता ट्रेनी डॉक्टर केस ने पूरे हिंदुस्तान को हिला कर रख दिया है रूख अपा देने वाले इस वार्दात की कड़ियां इतनी उलजी हुई है कि आसानी से इनका सुलजना बहुत मुश्किल है लेकिन CBI जिस तरह से एक्षन में दिख रही है उससे उम्मीद है कि देर सबेर इस केस का असली गुनागार जरूर सामने आएगा और देश का कानून उसके साथ वही करेगा जो इस तरह के जगहन ने केस में करता रहा है क्योंकि तभी मिल पाएगा डॉक्टर बिटिया को इंसाब तभी मिल पाएगी ट्रेनी डॉक्टर के माता पिता के कलेजे को ठंडर तभी मिल पाएगा देश को पूरा न्याए और तभी मिल पाएगा ऐसे गुना अंजाम देने वालों को सब हर्याडा के रोतक से एक हैरान केरने वाली खबर आई है यहां मेडिकल कॉलेज की एक छात्रा के साथ मारपीट की गटना सामने आई मारपीट का आरोपी पीजी डॉक्टर है आरोपे की 16 अगस्त की शाम को आरोपी नी मेडिकल केंपस से मेडिकल छात्रा को अगवा किया और उसे अपनी गाड़ी में रात में अंबाला और चंडी गड़ लेकर गया कोलकता में ट्रेनी डॉक्टर से हुई हैवानियत और हत्या की खौफनाक वारदात को देश अभी भूला नहीं डॉक्टर बेटी के साथ हुई हैवानियत पर पूरा देश आग्रोश में है कि अचानक महिला डॉक्टर से हैवानियत का नया मामला अर्याणा की रोतक से सामने आया है जहां मेडिकल कॉलेज की छात्रा का केड्नेप किया गया और फिर उसके साथ मारपीट की गया मेरे साथ साथ महीने से टॉर्चर हो रहा है जिनका नाम है डॉक्टर मनिंदर कोशिद एनाइटमी फर्स्ट इयर पीजी एमटी कर रहे हैं वो यहां से दरसल 16 अगर्ष्ट को रोहतक मेडिकल केमपस से महिला डॉक्टर को अगवा किया गया आरोपी उसे अपनी गाड़ी में रात में अंबाला और चंडी गड़ लेकर गया जहां उसके साथ मार पीड की गई इसके बाद 17 अगस्त को आरोपी ने डॉक्टर को छोड़ दिया शर्वाती जांत में सामने आया कि पीडिच छात्रा और आरोपी डॉक्टर दोनों PGI MS से तालुक रखते हैं पीडिच छात्रा BDS की पढ़ाई कर रही है जबकि आरोपी डॉक्टर मनेंदर कौशिक एनाटॉमी विभाग में PGI का स्टूडेंट है करीब 5-6 महीनों से दोनों एक दूसरे को जानते हैं लड़की के बयान और जांच में अभी तक योन उत्पीडन या रेब का कोई मामला सामने नहीं आया है पुलिस ने मामले की गंभीरता को देखते हुए चापे मारी कर आरोपी डॉक्टर को गिरफ़तार कर लिया है फिलाल आरोपी रेजिडन डॉक्टर को निश्टकासित कर दिया गया है ऐसे में सवाल है कि अगर महिला डॉक्टर अपने साथ ही डॉक्टरों के भीची सुरक्षित नहीं है तो फिर सुरक्षा कहा है बड़ी खबर मापको राजस्तान के उदेपूर से बता रहे हैं जहां पर चाकुबाजी में घायल चातर देवराज की मौत हो गई है सूला हगस्त को स्कूल में चाकुबाजी हुई थी जिसके बाद चातर को अस्पताल में भरती करवाए गया था ایم بی اسپتال میں उसका ँलाज चल रहा था जहां उसकी मौथ हो गई चातर के मौथ के बाद अस्पताल के बाहर भहरी संखे में पुलिस बलको ट biết किया गेा है अस्पताल का एक गेट भी बन कर दिया है मिर्तक चातर के पर जिनों ने आरोपियों के लिए फांसी की सजाकी मांगी।